नमस्कार दोस्तों, Learn With RJ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ नाथपंथ Minor Paper के MCQs के तीसरे भाग को। इसके पहले दो भाग पहले ही अपलोड किए जा चुके हैं, जिसका लिंक यहाँ पे ऊपर दिया जा रहा है। ये पहले भाग का लिंक है और इसके एक मिनट बाद आपको दूसरे भाग का लिंक इसी जगह पे दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी आपको पहले दोनों भागों के लिंक मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इनमें से नाथ संप्रदाय में क्या नहीं है? नारी निंदा, इंद्रिय निग्रह, गुरु महिमा या गृहस्थों का आदर। तो देखो, नाथ संप्रदाय में नारी निंदा भी की गई है, इंद्रियों के निग्रह की भी बात की गई है, गुरु की महिमा भी गाई गई है, लेकिन गृहस्थों का आदर इसमें नहीं किया गया है, गृहस्थों का अनादर किया गया है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद है, तुम्बी में त्रिलोक समाया त्रिवेणी चंदा बुझो रे ब्रह्म ज्ञानी अनहद नाद अभंगा। ये लाइनें किसकी हैं? कबीरदास, रैदास, गोरखनाथ या सरहपा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, गोरखनाथ की ये लाइनें हैं। इसके बाद, किसके अनुसार शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ? भक्ति आंदोलन के पूर्व सबसे शक्तिशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग ही था। तो ये लाइनें किसने लिखी हैं? जॉर्ज ग्रियर्सन, रामचंद्र शुक्ल, राहुल सांकृत्यायन या हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो ये लाइनें हजारी प्रसाद द्विवेदी की हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, नाथ संप्रदाय ने परवर्ती संतों के लिए सदाचरण प्रधान धर्म की पृष्ठभूमि तैयार कर दी। जिन संत साधुओं की रचनाओं से हिंदी साहित्य गौरवान्वित है, उन्हें बहुत कुछ बनी बनाई भूमिका मिल गई। यह बात किसने कही है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नागेंद्र, रामकुमार वर्मा या हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की ये लाइनें हैं। नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई है? जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर या नागौर। तो देखो, नाथ संप्रदाय का केंद्रीय मठ जोधपुर में है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। इसके बाद है, नाथ पंथ के महान संत निम्न में से कौन है? दादू दयाल, भृतहरि, जसनाथ या बाबूजी। तो नाथ पंथ के महान संतों में भृतहरि का नाम आता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। अगला प्रश्न, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गोरखनाथ के प्रमाणिक ग्रंथों की संख्या कितनी बताई है? दस, पंद्रह, ग्यारह या बीस? तो रामचंद्र शुक्ल जी ने गोरखनाथ के प्रमाणित ग्रंथों की संख्या दस बताई है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इसके बाद है, नाथ पंथ ने किस अवधारणा पर बल नहीं दिया है? पिंड ब्रह्मांडवाद, गुरु महिमा, नारीश्वरवाद या इनमें से कोई नहीं? तो नाथ पंथ में नारीश्वरवाद को कोई बल नहीं दिया गया है, बाकी दोनों बातों पे बल दिया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद है, गोरख जगायो जोग भक्ति भगायो, लोग किसने कहा है? ये लोग नहीं है, श्लोक है। तुलसीदास, रैदास, कबीरदास या रामानंद? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, तुलसीदास जी ने ये लाइन लिखी है। इसके बाद है, निम्न में से गोरखनाथ के गुरु कौन थे? आदिनाथ, जालंधरनाथ, मत्स्येंद्रनाथ या इनमें से कोई नहीं? तो गोरखनाथ जी के गुरु का नाम मत्स्येंद्रनाथ था, जिन्होंने नाथ पंथ की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। इसके बाद है, गोरखनाथ ने स्त्री पास फांस से किसका उद्धार किया था? चौरंगीनाथ, गोपीचंद, मच्छिंद्रनाथ या चोड़करनाथ? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, मच्छिंद्रनाथ। गोरखनाथ ने किसके योग को लेकर हठ योग का प्रवर्तन किया? मत्स्येंद्रनाथ, जालंधरनाथ, पतंजलि या चरक? तो देखो, पतंजलि जी जो है, जो योग सिखाते थे या योग गुरु थे, इनके योग को लेकर हठ योग का प्रवर्तन गोरखनाथ जी के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, हठ योग में ठ का अर्थ क्या है? चंद्र, ज्ञान, वैराग्य या सूर्य? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, चंद्र। इसके बाद नाथों ने ब्राह्मणों के किस कर्मकांड पर कड़ा प्रहार किया है? वैदिक विवाह, अंतिम संस्कार, गृहस्थ जीवन या कर्मकांड, वर्णाश्रम व्यवस्था? तो देखो, नाथों ने कर्मकांड को कड़ा प्रहार किया है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अलख निरंजन किस अवस्था को कहा जाता है? वैराग्य, मन साधना, शून्य समाधि या प्राण साधना? तो देखो, कोई व्यक्ति जब शून्य समाधि की स्थिति में पहुंच जाता है तो उस अवस्था को अलख निरंजन कहते हैं। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम किसने हठ योग का प्रवर्तन करके हिंदी साहित्य में षट चक्रों वाला मार्ग चलाया था? नागार्जुन, गोरखनाथ, मच्छिंद्रनाथ या कबीर? तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, गोरखनाथ। इसके बाद है, गोरखनाथ की रचनाओं की संकलन किस नाम से है? साखी, गोरखबानी, सिद्ध सिद्धांत पद्धति या शब्द रसाल? तो साखी तो कबीरदास का है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा, गोरखबानी में गोरखनाथ की रचनाओं का संकलन किया गया है।
अगला प्रश्न है, संघाभास या उलटवासी शैली का प्रयोग नाथों ने भी किया है, यह कथन है सत्य, असत्य, आंशिक सत्य या आंशिक असत्य? तो देखो, उलटवासी शैली का प्रयोग नाथों के द्वारा भी किया गया है, ये बात बिल्कुल सत्य है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। इसके बाद है, नाथों ने अपने मत का प्रचार किस दिशा में किया? उत्तर, पूर्वोत्तर, दक्षिण या पश्चिमोत्तर? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, पश्चिमोत्तर। अगला प्रश्न, गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह, वैराग्य, कुंडलिनी जागरण आदि का महत्व किस साहित्य के अंतर्गत मिलता है? सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, लौकिक साहित्य या बौद्ध साहित्य? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, नाथ साहित्य में ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अगला प्रश्न, बालनाथ कौन है? मस्तेंद्रनाथ, सरहपा, जालंधरनाथ या गोरखनाथ? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, जालंधरनाथ। ठीक है, इन्हें बालनाथ भी कहा जाता है। जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे, यह पंक्ति किसकी है? मच्छिंद्रनाथ, आदिनाथ, गोरखनाथ या सरहपा? तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मच्छिंद्रनाथ ने ये बात कही है, ये लाइनें लिखी हैं। इसके बाद है, काफिर बोध किसकी रचना है? गोरखनाथ, चरपटनाथ, जालंधरनाथ या मच्छिंद्रनाथ? तो काफिर बोध गोरखनाथ की रचना है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ का वास्तविक नाम क्या था? रघु शर्मा, विष्णु शर्मा, हरिसेन शर्मा या रविंद्र शर्मा? तो मच्छिंद्रनाथ का वास्तविक नाम जो है विष्णु शर्मा था, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, किस विद्वान के अनुसार गोरखनाथ कांगड़ा के निवासी थे? राहुल सांकृत्यायन, डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर बच्चन सिंह या हजारी प्रसाद द्विवेदी? तो देखो, डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार गोरखनाथ कांगड़ा के रहने वाले थे, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद है, गोरखनाथ द्वारा रचित कितनी रचनाएं मानी जाती हैं? बत्तीस, पैंतीस, छत्तीस या चालीस? तो ये माना जाता है कि गोरखनाथ ने चालीस रचनाएं की थी, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, गोरखनाथ के शिष्य थे चरपटनाथ, चौरंगीनाथ, मच्छिंद्रनाथ या जालंधरनाथ? तो इन चारों में चौरंगीनाथ जो हैं ये गोरखनाथ के शिष्य थे, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, गोरखनाथ के हठ योग का अर्थ है बलपूर्वक ईश्वर से मिलन, दास्य भाव भक्ति, आत्मा और परमात्मा का द्वैत भाव, अद्वैतवाद पर आधारित भक्त। तो देखो, हठ योग में हठ की प्रधानता होती है, यानी बलपूर्वक ईश्वर से मिलन का प्रयास किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। आगे देखिए, प्राण संकली रचना के रचयिता कौन है? जालंधरनाथ, महेंद्रनाथ, गोरखनाथ या डॉक्टर नागेंद्र? तो प्राण संकली ये रचना जो है गोरखनाथ जी की है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थानी अनुश्रुतियों में गोरखनाथ का कौन सा नाम नहीं मिलता है? गुंग, जहरपीर, भीमवीर, बागरवीर। तो देखो गोरखनाथ को बहुत सारे नाम दिए गए हैं और राजस्थानी अनुश्रुतियों में अलग अलग नाम से इनको पुकारा गया है। तो इसमें बाकी नाम तो सही हैं, लेकिन भीमवीर नाम इनको नहीं दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सी परंपरा राजाओं को योगी बनाती है? नाथ, सिद्ध, वज्रयान या बौद्ध? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, नाथ। अगला प्रश्न, सिद्धों और नाथों के बीच की कड़ी किसे कहा जाता है? मच्छिंद्रनाथ, गोरखनाथ, चरपटनाथ, आदिनाथ। तो सिद्धों और नाथों के बीच की कड़ी मच्छिंद्रनाथ को कहा जाता है। ये दोनों ही संप्रदायों के साथ जुड़े हुए व्यक्ति थे और दोनों के बीच में एक तरीके से मध्यस्थता का प्रयास करते थे। पूरन भगत के नाम से कौन प्रसिद्ध हुए? चौरंगीनाथ, आदिनाथ, गोरखनाथ या मच्छिंद्रनाथ? तो पूरन भगत जो है चौरंगीनाथ का ही दूसरा नाम है और इसी नाम से ये प्रसिद्ध हुए थे। आगे है, चौरंगीनाथ किसके शिष्य थे? मच्छिंद्रनाथ, जालंधरनाथ, चरपटनाथ या गोरखनाथ? तो चौरंगीनाथ गोरखनाथ के शिष्य थे, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजकुमार वर्मा ने नौ नाथों में किसे स्वीकार नहीं किया है? मुक्तिनाथ, चौरंगीनाथ, आदिनाथ या गोरखनाथ? तो राजकुमार वर्मा जी के अनुसार नाथ पंथ में नौ नाथ हुए हैं, ठीक है, नौ नाइन नाथ हुए हैं, उसमें इन्होंने मुक्तिनाथ को स्थान नहीं दिया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से किसकी रचना गोरखनाथ ने नहीं की थी? गोरख संहिता, सिद्ध सिद्धांत पद्धति, संघ पट्टक या महार्य मंजरी? तो बाकी सब तो गोरखनाथ की रचना है, लेकिन संघ पट्टक गोरखनाथ की रचना नहीं है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, नाथों का मुख्य समय है सातवीं से बारहवीं सदी, बारहवीं से सोलहवीं सदी, दसवीं से तेरहवीं सदी या आठवीं से तेरहवीं सदी। तो देखो नाथों का समय जो है दसवीं से तेरहवीं सदी का समय माना जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, यानी नौ सौ ईस्वी से बारह सौ ईस्वी तक का समय, ठीक है ना, ये नाथों का समय माना जाता है। तेरहवीं सदी यानी बारह सौ एक से लेके बारह सौ निन्यानवे तक की अवधि। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक गोरखनाथ द्वारा रचित है? साखी, सबदील, सबद या नमक का दरोगा? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सबदील। इसके बाद है, गोरखनाथ मंदिर ट्रस्ट के मुखिया कौन है? अवैधनाथ, दिग्विजयनाथ, आदित्यनाथ या नरेंद्र मोदी? तो देखो गोरखनाथ मंदिर ट्रस्ट के मुखिया वर्तमान में योगी आदित्यनाथ हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा।
अंतिम प्रश्न है आज के लिए, गोरखनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है? आगरा, गोरखपुर, बनारस या मथुरा? तो ये तो सभी को मालूम है, गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए उपयोगी हुआ होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। आज के लिए इतना ही। Good day to all of you.